Hello friends, welcome back to colour of threads. आज मैं आपको सिंपल सिलाई मशीन से ये सुंदर सा जाली वर्क क्रिएट करना सिखाऊंगी। तो कई बार हमें मैचिंग जाली लेस नहीं मिलती, तो आप इस ट्रिक को अल्टरनेटिव की तरह यूज़ कर सकती हैं।
आप इसे प्लाजो बॉटम, स्लीव और दामन पर भी बना सकती हैं। आज मैं आपको ये स्लीव पर रेडी करके बताऊंगी, तो वीडियो शुरू करते हैं।
तो जाली वर्क रेडी करने के लिए हमने एक ही कलर के दो धागों को लिया है।
अब इन दोनों धागों को हमें एक साथ सेट कर लेंगे और अब इसको हमें बॉबिन में फिल करना है।
मैं हाथ से फिल करके बता रही हूँ, आप चाहें तो इसे मशीन से भी फिल करें, पर ध्यान रहे कि दोनों धागे एक बराबर बॉबिन में फिल हों।
तो इस तरह से दो बॉबिन में आपने डबल धागे को फिल कर लेना है। अब एक बॉबिन को हमें मशीन के नीचे वाली साइड पर सेट कर लेना है
और दूसरी बॉबिन को ऊपर वाली साइड पर सेट कर लेंगे। जैसे हम नॉर्मल थ्रेड को यूज़ करते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसको सेट कर लेंगे। अब यहाँ से हमें धागे को लूज़ करना है, तो यहाँ से बिल्कुल आपने लूज़ कर लेना धागे को, बिल्कुल इजीली धागा रिमूव होना चाहिए। देखिए इस तरह से धागे को खींच के चेक कर लें कि इजीली धागा रिमूव हो। तो जाली वर्क के लिए पहले आपने ये सेटिंग कर लेनी है। इसके बाद यहाँ पर मैंने स्लीव ली है, स्लीव को हमने पहले ही कट करके रखा है। तो यहाँ पर मैंने ढाई इंच पर नीचे की ओर मार्किंग की है, इस मार्किंग से इसे मैं कट कर लूँगी। तो मैं अम्ब्रेला स्लीव के ऊपर आपको जाली वर्क क्रिएट करके बताऊंगी। तो इसके बीच में हमें जाली वर्क क्रिएट करना है। इसके लिए बाजू को ऐसे सीधा कर लेंगे।
अब मैंने यहाँ पर एक कार्डबोर्ड पीस लिया है, तो एक लंबी पट्टी कार्डबोर्ड की कट कर लेंगे। एक इंच छोड़े यहाँ पर मैंने इसकी पट्टी कट की है। इस तरह से एक थिक कार्डबोर्ड का पीस कट कर लें। अब इस कार्डबोर्ड पीस को हमें बाजू के इस तरह से सीधी वाली साइड पर रखेंगे। अब इसकी ऊपर वाली साइड पर जो हमने बाजू को ढाई इंच पर कट किया था, इस फैब्रिक को हमने ऊपर वाली साइड पर रखना है। कपड़े की सीधी साइड अंदर की ओर रखेंगे और उसे कार्डबोर्ड के ऊपर सेट कर लेंगे। अब इस पर हमें सिलाई करनी है और सिलाई के लिए कार्डबोर्ड को बिल्कुल आपने सीधा रखना है और इसके ऊपर आपने फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लेना है। और जो हम सिलाई लगाएंगे हमें हाफ इंच के गैप पर सिलाई करनी है और ये सिलाई आपने बिल्कुल मोटे बखिए से लगानी है। और सिलाई देखिए कार्डबोर्ड को ऐसे बिल्कुल सेट करते हुए इस पर किनारे पर सिलाई करते जाना है।
और मेरे पास जो कार्डबोर्ड का पीस था वो लंबाई में थोड़ा कम था, इसलिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड पीस अटैच करेंगे।
अब इस एक्स्ट्रा पीस को पहले वाले कार्डबोर्ड के थोड़ा सा ऊपर की ओर रखेंगे और इस पर भी सिलाई कर देंगे।
और सिलाई होने के बाद बीच से हमें कार्डबोर्ड को रिमूव करना है। तो इस तरह से कार्डबोर्ड को हमें रिमूव करते जाना है। छोटे-छोटे पीस में इसे ना रिमूव कर लें तो ये काफ़ी इजीली रिमूव हो जाता है सिलाई लगने के बाद। अब दूसरी साइड से भी कार्डबोर्ड को रिमूव कर लेंगे।
कार्डबोर्ड की जगह आप न्यूज़पेपर को भी यूज़ कर सकते हैं। न्यूज़पेपर को आपने तीन से चार फोल्डिंग कर लेनी है और इसी तरह से आपने इस पर सिलाई करनी है।
और कार्डबोर्ड निकालने के बाद दोनों साइड के एक्स्ट्रा फैब्रिक को ऐसे बाहर की ओर फोल्ड करेंगे, उसके प्रेस कर देंगे।
इस तरह से दोनों साइड के मार्जिन को आपने अच्छे से आयरन करके दोनों साइड में फोल्ड कर देना है। और देखिए कार्डबोर्ड रिमूव करने के बाद दोनों फैब्रिक में जो गैप बना उससे एक सुंदर सी जाली रेडी हुई है। अब दोनों हाथों से ऐसे हल्का हल्का जाली को खींचते हुए पूरी जाली को सेट कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी हमारी ये जाली बनकर रेडी हुई है। तो इस तरह से आप प्लाजो बॉटम पर भी डिज़ाइन कर सकती हैं। अब जाली की दोनों साइड पर हमें टॉप स्टिच लगा देनी है। इस तरह से जाली की दोनों साइड पर किनारे पर सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से दोनों साइड पर मैंने टॉप स्टिच लगा दी है। इस डिज़ाइन को मैंने स्लीव पर रेडी किया है। अब स्लीव के आगे वाली साइड पर मैं ये वाली लेस को अटैच करूँगी। लेस को ऐसे उल्टा करके रखेंगे और बिल्कुल किनारे पर इसे सिलाई करते हुए स्टिच कर देंगे।
अब लेस को सीधा करेंगे और सीधी वाली साइड पर भी हमें टॉप स्टिच लगा देनी है।
तो कई बार हमारे पास मार्केट जाने का टाइम नहीं होता, कलर आपको अच्छे से नहीं मिलते लेस के, तो आप इस तरह से ना जाली वर्क घर पर रेडी करें। तो मैं इससे पहले भी ट्राई कर चुकी हूँ, मुझे भी इस कलर की लेस नहीं मिल रही थी, इसलिए मैंने इसे घर पर ही बना लिया है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। अब इसकी मैं आपको फ़िटिंग की सिलाई लगा के दिखाती हूँ। अब देखिए फ़िटिंग की सिलाई लगने के बाद ये हमारी खूबसूरत सी अम्ब्रेला स्लीव बनकर रेडी हुई है। और देखिए जो बीच में हमने जाली क्रिएट की है, देखने में बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि इसे हमने घर पर ही मशीन से रेडी किया है। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। सो फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट करें। Thank you for watching.